वेलकम बैग तो माई यूटीब चैनल गूड मॉर्णिंग कैसा आप लोग आई होग की बहुत अच्छा मिलाइब लाग में आपका सॉरे चाहिए गाईज और हम कल रात को आ चुके थे उने में और आप भी देखो दस बच के 43 मिनट हो गया है उबर वाले ने अभी तक कुछ नहीं दिया है और आप भी हम कुछ करवे नगर में हैं यह देख सकते हूं सुबह सुबह पौने 11 वजने को आने वाला है लेकिन अभी तक रात से कुछ बजा नहीं है उबर पता नहीं धंदा डाउने क्या है बट आप लोग बने रहिएगा आज हम दिखाएंगे कि पूने आप से और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन दबा लेना ताकि जो वीडियो डालू पहले आप लोग को सके तो चलिए दे रहे इस बात की वीडियो को स्टार्ट कर दे लेक्स को सो हेलो गाईस तो आज चुका है मेरे पास बुकिंग और अभी टाइमिंग जो हो रहा है न वो चार बच की अठारा मिनट हो रहा है देख लो सुबह से मैं खड़ा हूँ पन्वेल में वह भी हिंजे वाडी में अभी देखो वह भी आया है पन्वेल में 24 मिनट दिखा रहा साथ किलोमेटर जाने के लिए इंटर सिटी में ठीक है बहुत मतलब कल का आया हुआ है आज साम को जा रहा हूं और देख सकते हो आप ब्लॉक एच से मिस्टिक टावर फेस 3 हिंजे वाडी से राजी गांधी फोटेक पार्क से आया हुआ है पिक अभी में गैस के लाइन में यहां पर और यहां से मैं सिंजी भरूंगा कितने का जाएगा वह भी में बताऊंगा और भर के फुल और एकदम चलता हूं और आप देख सकते हूं चार बच के ठारा मिनट पर बुकिंग आई है तो बने रहो लेट्स गो तो गैस कर दिया फुल भाई 548 रुपे का और देखो पुना का वीदर एकदम खराब यह है हिंजे बाड़ी फेस वान और फेस थिरी से पिकप करना अभी चल रहा हूं साड़े चार हो गया ठीक है चार अट्रा पे बुकिंग आई और चलते हैं अभी मिलते हैं आप से सीध मिलते पन्विल बोच के तो पहुंच चुके हैं पन्वेल और साथ बच के बारा मिनट दो घंटे दस मिनट लगा आने में और आप देख सकते हो किलो मिटर आपको दिखाता हूं मैं कितना चली और गैस देखो मेरे पास तीन पइंट बचा हूगा ठीक है और एक सो बीस किलो मेंटर गाड़ी चली ह है बारा सो रुपे मिला हूबर में और दस के रिट से मिला इंटर सिटी में तो चलिए अभी जाएंगे हम घर पे और आपको टोटल डीटेल्स बता देते हैं कि वहां पे हमने भराय थे गैस जो की आपने देखा था पान सोड तालीस रुपे का गया था पान सोड तालीस मे अभी देखो बचा हुआ है इतना गैस देख सकते हो तीन पॉइंट मतलब 200 के गैस बचे हुए है तो मतलब 300 के गैस में आप 120 किलो मेटर गाड़ी आराम से आ सकती है तो माल नहीं 300 के गैस में तो आप समझो 400 के के गैस में पकड़ लो आप 120 का एवरेज देख लो कितना होत की है फिर जाना है कल मुझे पूने ही आप लोगों को बता दे और ब्लॉग भाई बहुत बड़ा हो जाएगा तो चलिए देर किस बात की ब्लॉग को एंड करते हैं मिलते एक ने ब्लॉग